Hello friends, cook with Suchita में आपका स्वागत है। ठंड का सीज़न में अगर गर्मा गर्म सूप मिल जाए तो बहुत ही मज़ा आता है, और वो भी सूप अगर घर का बना हुआ है और वो भी सारी सब्जियों से भरपूर है तो उसके और भी मज़े आते हैं। तो चलिए आज मैं आपको बताती हूँ कि सारी सब्जियों से भरा हुआ vegetable soup हम लोग किस तरीके से बनाएंगे। तो चलिए vegetable soup बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले vegetable soup बनाने के लिए हमें चाहिए ढेर सारी सब्जियां। तो सब्जियों को हमने बारीक बारीक काट के रखा है, जैसे कि पत्ता गोभी हुआ, गाजर है, ये फूल गोभी, बीन्स, और इसके साथ ही ये स्प्रिंग अनियंस का ये जो ग्रीन वाला पार्ट है उसको मैंने अलग काट के रखा है, उसको भी मैंने बिल्कुल महीन महीन काट लिया है। और जो इसके नीचे का जो वाइट पोर्शन होता है उसको भी ये हमने अलग काट के रखा हुआ है। तो वाइट पोर्शन के साथ में अगर आप नॉर्मल प्याज भी डालना चाहते हैं तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। और इसी के साथ ये मैंने फ्रोज़न स्वीट कॉर्न लिया है, आधा शिमला मिर्च को भी मैंने बारीक बारीक काट लिया है। और इसके साथ ही ये हमने फ्रोज़न मटर, लहसुन और ढेर सारा अदरक को यहाँ पे हमने ग्रेट कर लिया। अदरक को चाहें आप तो बिल्कुल महीन महीन भी काट सकते हैं। तो ये सारी सब्जियाँ चाहिए हमको सूप बनाने के लिए। एक कढ़ाई में हम लोग डालेंगे थोड़ा सा तेल और तेल में हम लोग डालेंगे बटर। अगर हम लोग डायरेक्ट यहाँ पे बटर डालेंगे तो हो सकता है कि बटर हमारा जल भी सकता है, इसलिए हम लोग ने बिल्कुल थोड़ी सी अमाउंट में तेल डाला है और उसमें हम लोग डाले डाला है बटर, ताकि जो बटर है वो हमारा जले नहीं। जब ये हल्का सा हो जाएगा तो हम लोग इसमें डालेंगे लहसुन और अदरक। इसको हम लोग पहले डालेंगे ताकि जो लहसुन और अदरक का थोड़ा सा कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। और उसके साथ ही हम लोग डालेंगे तेज पत्ता। तेज पत्ता हम लोग बस सूप बनाने तक ही इसमें डालेंगे। जैसे ही हमारा सूप बन के तैयार हो जाएगा तेज पत्ता हम लोग इसे निकाल देंगे। तो इसके बाद हम लोग इसमें डालेंगे प्याज। जो प्याज है उसको भी बहुत ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है, इसको भी बस हमको हल्का सा सॉफ्ट करना है ताकि प्याज का जो कच्चापन है वो चला जाए। तो देख, जैसा कि आप देख रहे हैं प्याज हल्का सा सॉफ्ट हो गया। तो इसमें हम लोग डाल देते हैं सारी सब कटी हुई सब्जियां। यहाँ पे सब्जियां हम अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर इसमें से कोई सब्ज़ी आपको नहीं पसंद है तो उसको आप हटा के दूसरी सब्ज़ी को थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। तो ये सब्जियां तो हमने डाल दी हैं। यहाँ पे अभी हम लोग मटर और जो स्वीट कॉर्न है उसको अभी हम लोग नहीं डालेंगे। यहाँ पे इन सब्जियों को डाल के हम लोग इसको हल्का सा भून लेते हैं। It means हल्का सा इसको सॉफ्ट होने तक छोड़ देते हैं। तो सॉफ्ट इसको हमको करना है, तो उसके लिए हम लोग इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। नमक डालने से जो सब्जियां हैं वो थोड़ा सी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगी। तो इन सबको मिक्स कर देते हैं और अब हम लोग इसमें डालेंगे मटर और स्वीट कॉर्न। तो उसको भी इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
और इसको बीच-बीच में चला के हम लोग जो ये सारी सब्जियाँ हैं उसको हल्का सा सॉफ्ट कर लेंगे। तो आप देखेंगे दो से तीन मिनट में ये जो सब्जियाँ हैं वो सारी सॉफ्ट हो जाएंगी। तो उसके बाद हम लोग इसमें डालेंगे ढेर सारा पानी। तो यहाँ पे मैंने इतनी सारी वेजिटेबल्स डाली हैं, तो उसके अकॉर्डिंग हम इसमें करीब डेढ़ लीटर के आसपास हम लोग इसको पानी डालेंगे। पानी डाल के इसको हम लोग अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसको हम लोग पकने के लिए छोड़ देते हैं। तो स्टार्टिंग में हम लोग जो गैस की फ्लेम है उसको हाई रखेंगे ताकि जो पानी है वो जल्दी से उसमें उबाल आ जाए। तो जब इसमें एक उबाल आ जाएगा तब हम इसको थोड़ी देर के लिए और पकाएंगे, करीब पंद्रह से बीस मिनट, वो भी मीडियम फ्लेम पे। तो यहाँ पे एक उबाल आने के बाद उसको हाई फ्लेम पे मत पकाइएगा, नहीं तो जो सब्जियों का जितना भी विटामिन्स होता है वो सब ख़त्म हो जाएगा। तो इसलिए हम लोग यहाँ पे इसको मीडियम फ्लेम पे इसको हम लोग पकाएंगे। तो आप देखेंगे कि पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं, पानी हमारा कम हो गया है। बट इस स्टेज में हम लोग सूप को अगर इसी तरीके से डायरेक्टली पियेंगे तो वो हमारा सूप टेस्टी भी नहीं लगेगा और बिल्कुल पानी पानी सा लगेगा। तो उस पानी को हम लोग को थोड़ा सा गाढ़ा करना पड़ेगा। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने कॉर्नफ्लोर और पानी की एक स्लरी बनाई है, तो इसको हम लोग इसमें डालेंगे और इसी से थोड़ा सा गाढ़ापन हमारे सूप में आएगा। तो ये जो स्लरी हमने बनाई है उसको हम लोग इसमें डाल देते हैं और इसको इसमें अच्छे से मिक्स कर देते हैं और इसको भी हम लोग करीब पाँच मिनट पकने के लिए छोड़ देंगे। पकाना है कॉर्नफ्लोर को बहुत ज़रूरी, नहीं तो सूप में कॉर्नफ्लोर का जो कच्चापन है वो आ जाएगा और सूप टेस्टी नहीं बनेगा। तो ये चलिए सूप तो पकना शुरू हो गया है। अब इसमें हम लोग थोड़े से और फ्लेवर डालते हैं। तो यहाँ पे मैंने डाला है करीब दो चम्मच चीनी, थोड़ा सा खट्टापन के लिए नींबू का रस, और अभी तक हमने यहाँ पे मिर्ची का कोई भी चीज़ नहीं डाली है, तो थोड़ा सा तीखापन के लिए हम लोग इसमें डालेंगे काली मिर्च। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ज़्यादा काली मिर्च डाली है। काली मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इस सूप में सारा फ्लेवर हमारा ऐड हो गया, हल्की सी मिठास, हल्का सा तीखापन और हल्का सा खट्टापन। तो ये सब चीज़ें डाल के हम लोग इस सूप को मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए और पका लेते हैं, जिससे ये सूप है वो थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाए। और बस सबसे आखिरी में हम लोग इसमें डालेंगे जो स्प्रिंग अनियंस का ग्रीन वाला पोर्शन है वो हम लोग इसमें डाल के बस गैस की जो फ्लेम है उसको हम लोग बंद कर देते हैं। तो ये देखा आपने कि ये ठंड के सीज़न का एक परफेक्ट सूप हमारा बन के तैयार हो गया है। इसमें सारी सब्जियां भी हैं, उसके विटामिन्स भी हैं, सारा टेस्ट है। तो।
इस सूप आप इस सीज़न में एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, डेफिनेटली ये आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और जैसा कि आजकल तो डाइटिंग बहुत लोग करते हैं, तो उनके लिए भी ये जो सूप है एक पेट भरने का एक बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है। तो वो लोग भी इस सूप को आराम से घर में बना सकते हैं और उससे अपना वेट लॉस कर सकते हैं। तो आपने देखा कि ये सूप बनाना कितना आसान है। तो ये सूप की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और हाँ, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, इससे मेरे चैनल का सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएंगे। तो तब तक के लिए बाय बाय।